दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins my world. मेरे मन में कई दिनों से ये सवाल आ रहा था कि जिस तरह से पहले डिलीवरीज हुआ करती थी, पहले के ज़माने में जब कोई डॉक्टर्स वगैरह नहीं होते थे तो जो delivery होती थी वो महिलाएं आपस में ही, जैसे जो थोड़ी जानकार हैं, जो वृद्ध हैं, उनकी सहायता से normal delivery आराम आराम से हो जाती थी। तो क्या सेम प्रोसेस इस पेंडेमिक के माहौल में हॉस्पिटल जाना तो safe नहीं है, तो क्या हम लोग घर पे ही delivery करा सकते हैं? बहुत सारे लोगों के मन में ये क्वेश्चन आता होगा। तो अब इस क्वेश्चन का हल मैंने कुछ ढूंढा तो मुझे ऐसा पता चला कि देखिए, पहले की सिनेरियो कुछ अलग थी, अभी की सिनेरियो बहुत अलग है। पहले लोगों के बहुत सारे बच्चे हुआ करते थे, दस तो दस तो पक्का ही होते थे, दस, बारह, पंद्रह ऐसे ऐसे होते थे, और एक दो बच्चे की मृत्यु भी हो जाती थी तो लोग गॉड को करते थे कि ये तो भगवान की मर्ज़ी है। लेकिन देखिए, भगवान की मर्ज़ी पहले भी थी और अभी भी है, ऐसी बात नहीं है। आज जो कुछ भी हो रहा है सब कुछ भगवान की मर्ज़ी से हो रहा है। लेकिन आज जो चैलेंजेस है, एक माँ को एक बच्चे को बचाना डॉक्टर्स के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। किसी भी तरह की कॉम्प्लिकेशंस हैं तो कोई जो डॉक्टर है, कोई प्रोफेशनल है, वो अपने हिसाब से बहुत अच्छे से किसी चीज़ को हैंडल कर देगा, रैदर कि अगर आप घर में delivery करते हैं तो। घर में delivery अगर आपकी pregnancy कितनी भी स्मूथ जा रही हो, आपने नौ महीने आपकी कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं आई, सारे टेस्ट रिपोर्ट बहुत अच्छे नॉर्मल आए, तो it doesn't mean कि आपका जो लास्ट का जो delivery का समय है वो भी आसानी से गुजर जाएगा। Delivery के समय भी कुछ कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। सॉरी, देखिए लाइट चली गई, अभी आ रहा मैं हूँ। Delivery के समय भी बहुत सारे कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, कुछ कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं। जैसे उनमें से जो मोस्ट कॉमन जो देखा गया है वो होता है कि अगर देखिए एकदम सिंपल सी मैं बात बताऊं कि जब भी अगर आप हॉस्पिटल में अगर बर्थ होती है तो जितने भी प्रोफेशनल हैं सब सबकी निगरानी में आप रहते हो, तो आपकी चाहे हाई बीपी हो, हाई शुगर हो, सब कुछ कंट्रोल रहता है। वो मॉनिटर करते रहते हैं कि इनकी बॉडी किस तरह से रिस्पॉन्ड कर रही है। और normal delivery तो एक नेचुरल सा प्रोसेस है, बिल्कुल मैं ये नहीं कहती कि नहीं होगा, बट स्टिल कुछ कॉम्प्लिकेशन से बचने के लिए हमें हॉस्पिटल ही जाना चाहिए। अब सपोज़ करिए कि अगर एम्बिलिकल कॉर्ड है जो बच्चे का, आपकी पूरी pregnancy बहुत स्मूथ जा रही है, बट स्टिल अगर उसने एक या दो फंदा अगर बच्चे ने लगा लिया, जो कि पता नहीं रहता है कि विदाउट अल्ट्रासाउंड आप कैसे देखोगे, कुछ आइडिया नहीं रहता है, तो ऐसी किसी भी तरह की कॉम्प्लिकेशन से बच्चे को नुकसान हो सकता है, माँ को नुकसान हो सकता है, तो इन सब से बचना चाहिए। दूसरा जो कॉमनली जो रीज़न देखा जाता है वो होता है कि जब बच्चे का हेड थोड़ा सा अगर बड़ा हो या फिर बर्थ कैनाल थोड़ी सी पतली हो, संकरी हो, तो लेबर का जो टाइम होता है वो बहुत लंबा खिंच जाता है और जितना ज़्यादा लेबर का टाइम रहेगा उतना ज़्यादा बच्चा भी डिस्ट्रेस होगा, उसकी एबनॉर्मल हार्ट बीट हो जाएगी, मे बी धीरे धीरे कम होने लगती है, जो कि बहुत बड़ा मतलब सवाल उठ जाता है delivery के ऊपर।
और माँ भी डिस्ट्रेस होती है, उसको उतनी स्ट्रेंथ, उतनी स्टेमिना नहीं मिल पाती है जिससे कि normal delivery हो। तो इन सारे केसेस को अगर आप एग्जामिन करोगे तो सबसे सेफ जो तरीका है वो है हॉस्पिटल जाना। अभी आपके मन में ये क्वेश्चन आता होगा कि इतना बड़ा पैंडेमिक फैला है हॉस्पिटल्स में तो और ज़्यादा हमें परेशानी हो सकती है। तो उसके लिए एक सिंपल सी बात है कि जो अदर जो होते हैं, जो एग्जैक्टली जो प्रेगनेंसी और इन सब delivery से जो रिलेटेड जो डॉक्टर्स होते हैं वो आपकी गायनेकोलॉजिस्ट वगैरह होती हैं, जो कि उस डिपार्टमेंट से काफ़ी डिफरेंट है। तो आपको किसी प्रोफेशनल की मदद ही लेनी चाहिए इस दौरान। अभी जैसे मान लीजिए कभी-कभी केसेस में ऐसा भी हो जाता है कि वाटर ब्रेक हो जाता है, वाटर ब्रेक के बाद इंस्टेंटली आपको लेबर इंड्यूस नहीं होता, तो उस केस में भी जो महिलाएं हैं वो परेशान हो जाएंगी, घर वाले परेशान हो जाएंगे कि लेबर पेन आया ही नहीं, तो उस वक्त आप क्या करोगे? उस वक्त माँ और बच्चा दोनों डिस्ट्रेस हो जाएगा। तो आपको चीज़ों की सैंक्टिटी को समझना चाहिए, चाहे कितना भी बड़ा पैंडेमिक क्यों ना हो, अगर आप सेफ़ हैं, सेफ्टी मेजर्स यूज़ कर रहे हैं, डॉक्टर्स के अनुसार सब कुछ कर रहे हैं, और इतना तो फेथ रखिए भगवान के ऊपर कि अगर आप जाइएगा और सेफली आप अपने बच्चे को delivery आपकी हो जाएगी, अच्छे से आप आ जाएगा। इसीलिए बहुत सारी गवर्नमेंट भी स्कीम चलाती है, आपने देखा होगा कि जितनी भी डिलीवरीज़ हैं, चाहे कितनी भी एक्सपर्ट आपकी क्यों ना मिडवाइफ्स रहे, कोई दादी अम्मा रहे, कितनी भी एक्सपर्ट क्यों ना हो, बट फिर भी गवर्नमेंट का ये रूल है कि आप अपनी जो delivery है वो हॉस्पिटल्स में ही कराइए, चाहे आप प्राइवेट हॉस्पिटल जाओ, सरकारी हॉस्पिटल जाओ, उससे मैटर नहीं है, लेकिन किसी प्रोफेशनल के अंडर, उनकी गाइडेंस के अंदर ही अगर ये प्रोसेस हो तो काफ़ी अच्छा रहता है। तो होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर इसी तरह की और भी क्वेरीज अगर आप चाहते हैं मुझसे डिस्कस करना तो प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा। मेरे मन में ये क्वेश्चन था, मे भी शायद आपके भी होगा, इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाई। अगर हेल्पफुल लगेगा तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। Thank you so much for watching Twins My World.